नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda For Study channel पे। फिर से दोस्तों आप सभी के बीच आज जो लेटेस्ट अपडेट के साथ में इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे यूपी टीईटी विज्ञप्ति के बारे में, आवेदन प्रक्रिया को लेकर, साथ ही प्राइमरी जूनियर शिक्षक भर्ती के शासन आदेश के बारे में, उनहत्तर हज़ार में अगर बात करें बाईस हज़ार सीटों के बारे में, साथ ही थर्ड काउंसलिंग को लेकर छत्तीस पाँच सौ नब्बे के विद्यालय आवंटन और साथ ही संशोधन के बारे में यूपी टीईटी 2019 के प्रमाण पत्र यहाँ जारी हो गए। तो वन बाय वन सारी अपडेट हम कवर करते हैं। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि प्रदेश के अंदर भर्ती आप सभी की पूरी होती हुई दिखाई दे रही है, चाहे वो एल टी ग्रेड हो या फिर टीजीटी 2016 या फिर उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती। उसके बाद से लगातार नई शिक्षक भर्ती की जो मांग है वो आप सभी को यहाँ देखने के लिए मिल रही है। लेकिन दूसरी तरफ बहुत सारे अभ्यर्थियों की मांगे हैं कि यहाँ पे यूपीटीईटी से पहले जो वैकेंसी है वो देखने के लिए मिले। इसके लिए 21 तारीख से लखनऊ में धरना प्रदर्शन भी होने वाला है। लेकिन ऐसे में आप सभी को जो जानकारी मिल रही है बताना चाहूँगा, जैसा कि मैंने आप सभी को बताया था कि यहाँ पे ऑथेंटिक सोर्सेज के माध्यम से, अधिकारियों के सूत्रों के माध्यम से जानकारी लेने का जो प्रयास है वो किया गया। तो ऐसे में जानकारी निकल कर के आ रही है कि यूपीटीईटी 2020 के जो आवेदन है वो 25 दिसंबर से शुरू करवा दिए जाएंगे और आपकी जो परीक्षा होगी वो मार्च के प्रथम सप्ताह में होगी। ऐसी जानकारी मैंने आप सभी को दी है और ऐसे में उम्मीदें भी ऐसी हैं कि आप सभी की जो आवेदन है 25 तारीख से शुरू करवा दिए जाएंगे। साथ ही विज्ञापन के बारे में अगले हफ्ते आपका जो विज्ञापन है वो जारी कर दिया जाएगा। पूछने पर यह भी जानकारी देखने के लिए मिली है कि आगामी समय के अंदर जो अभ्यर्थी प्राइमरी और जूनियर शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे हैं वो आप सभी को इसके बाद ही देखने के लिए मिलेगी। लेकिन ऐसे में सोशल मीडिया पे एक कटिंग वायरल हुई थी जिसके बारे में मैंने आप सभी को जानकारी दे दी है कि जो आगामी दोनों भर्तियां आने वाली हैं पीएनपी से नहीं होंगी, क्योंकि सरकार की तरफ से पहले प्रस्ताव दिया गया था पीएनपी को, लेकिन बाद में नए आयोग के बनने की वजह से भर्ती अभी तक लटकी हुई है। तो ऐसे में जानकारी ये भी है कि फरवरी तक जो नया आयोग बन जाएगा और उसके बाद में आपको जो वैकेंसी है वो देखने के लिए मिलेगी। मतलब स्पष्ट है कि शासन प्रशासन की तरफ से पहले यूपीटीईटी करवाया जाएगा जो कि मार्च के प्रथम सप्ताह के अंदर आयोजित हो जाएगा। उसके बाद में एक महीने के अंदर रिजल्ट आंसर की का जो मामला है वो क्लियर होगा और उसी के साथ नई शिक्षक भर्ती का जो शासन आदेश होगा जूनियर का, साथ ही अगर बात करें प्राथमिक शिक्षक भर्ती का, वो भी आप लोगों को यहाँ से देखने के लिए मिल जाएगा। सबसे बड़ा अभ्यर्थी के मन में यही सवाल देखने के लिए मिलता था कि यूपी टेट के बाद आएगी या पहले आएगी, क्योंकि इसके अंदर बीटीसी वाले अभ्यर्थी भी जूनियर में आवेदन कर पाएंगे। तो ऐसे में आप लोग यहाँ पे जो भी अभ्यर्थी यूपी टेट करना चाहते हैं वो यूपीटीईटी के बाद बड़ी आसानी से दोनों भर्ती के लिए आवेदन कर पाएंगे। शासन प्रशासन की तरफ से लगातार चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के अंदर बीटीसी अभ्यर्थियों के साथ साथ अगर बात करें शिक्षा मित्रों को भी तो यहाँ पे शामिल किया जाएगा। बीटीसी मतलब कि बीएड की हम बात कर रहे थे। तो ऐसे में शिक्षा मित्रों के बारे में बहुत सारे अभ्यर्थी के सवाल हैं कि उनको कितना भारांक दिया जाएगा, कितनी उनकी एज लिमिट रहने वाली है। इसके बारे में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई भी जानकारी नहीं दी गई थी।
ऐसे में सरकार के ऊपर सब कुछ छोड़ दिया गया था। सरकार अभी डिसाइड करेगी कि अगली भर्ती में शिक्षा मित्रों को कितना बढ़ांक देना है और कितनी एज लिमिट तक आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। लेकिन यहाँ पर अगर बात की जाए दोनों भर्तियों के शासन आदेश को लेकर, वो अप्रैल 2021 के अंदर जारी कर दिया जाएगा, ऐसी भी जानकारी आप सभी को देखने के लिए मिल रही है। अगर बात करें प्राइमरी और जूनियर शिक्षक भर्ती में, ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 दिन का बीच में गैप पड़ सकता है, उसके बाद ही दोनों भर्तियाँ आप सभी को यहाँ से देखने के लिए मिलेंगी, जो कि यूपी टीईटी 2020 के आयोजन के बाद होंगी। बहुत सारे अभ्यर्थी परीक्षा तिथि को लेकर भी परेशान थे, तो अप्रैल के लगभग तीन महीने के अंदर दोनों की जो परीक्षा है वो करवा दी जाएंगी। तो बड़ी अपडेट दोस्तों आप सभी को यहाँ देखने के लिए मिल रही दोनों भर्तियों के बारे में। तो ऐसे में पीएनपी से वैकेंसी नहीं होने वाली है और ना ही टीईटी का वन बाई फोर जुड़े। लेकिन ये बिल्कुल सत्य है कि आगामी समय के अंदर दो बड़ी वैकेंसी आप सभी को देखने के लिए मिलेगी। पहली प्राइमरी वैकेंसी, दूसरी जूनियर शिक्षक भर्ती, जिसके शासन आदेश अप्रैल में जारी हो जाएंगे। जो भी अभ्यर्थी आवेदन करना चाहेंगे अभी से तैयारी शुरू कर सकते हैं। वहीं दूसरी तरफ हम बात करें, लेकिन आगे बढ़ने से पहले जितने अभ्यर्थी वीडियो को देखें वीडियो को लाइक कर दें, साथ में शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। लाइक अवश्य किया करें जिससे कि मोटिवेशन मिलता रहे। जैसा कि आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार के अंदर लगातार आपको चीज़ें देखने के लिए मिली हैं। शासन प्रशासन की तरफ से तमाम संशोधन किए जा रहे हैं। अब उसके बाद से मामला यहाँ पर देखने के लिए मिल रहा है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसा कि आप सभी को पता है कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती आवेदन में त्रुटियों के बारे में प्राप्तांक पूर्णांक का मामला था, तमाम ऐसे मुद्दे थे जिसके बारे में उम्मीदें थी कि सरकार की तरफ से राहत दी जाएगी, क्योंकि मामले हाई कोर्ट में भी गए थे, कोर्ट में जाने के बाद भी कोर्ट से राहत मिली। कई मामलों की सुनवाई करते हुए कोर्ट की तरफ से ये भी कहा गया था कि कुछ ऐसे अभ्यर्थियों को यहाँ पे राहत दे दी जाए जो कि सड़सठ आठ सौ सड़सठ के अंदर चयनित हैं, तो उन सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र निर्गत करने का जो आदेश है वो भी दिया गया था। और भी तमाम चीज़ें देखने के लिए मिली थी। उसी क्रम में यहाँ पे एक बार फिर से जो हाई कोर्ट के अंदर मामला गया है, अगली सुनवाई ग्यारह जनवरी को आपको देखने के लिए मिलेगी। लेकिन ऐसे में कल शासन की तरफ से एक पत्र जारी किया गया जिसके अंदर जिन्होंने अधिक अंक लिखे हैं उनको भी यहाँ पर मौका मिल गया है, जैसा कि आप सभी को देखने के लिए मिला। हालांकि मौका नहीं कहेंगे लेकिन मंथन किया जाएगा, जिससे ऐसा लगता है कि उन अभ्यर्थियों को भी इसके अंदर शामिल कर लिया जाएगा। नीचे आप सभी के सामने आ रहा है बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक स्कूलों में उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती, उन अभ्यर्थियों का चयन अभी निरस्त नहीं होगा जिन्होंने भर्ती परीक्षा में आवेदन में गलती से अधिक अंक भर दिए थे। ऐसे में अभ्यर्थियों का जो प्रकरण है वो यहाँ पर बेसिक शिक्षा अधिकारी के माध्यम से शासन को भेजा जाएगा और शासन इस पर मंथन करेगा। मंथन के बाद में फैसला देखने के लिए मिलेगा इन अभ्यर्थियों के बारे में। लगातार धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिल रहा था, चाहे वो मंत्री जी के आवास पर हो या फिर कई जगहों पर। लेकिन ऐसे में अब संशोधन के बाद से कहीं ना कहीं अभ्यर्थी को शामिल किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ मामला यहाँ पर जोर पकड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। थर्ड काउंसलिंग को लेकर उनकी तरफ से भी मांगें यहाँ पर रखी जा रही हैं।
कि अगर सभी प्रकार के संशोधन किए जाते तो सीटों की संख्या का क्या होगा। हालांकि इसके बारे में मैंने कई बार आप सभी को कहा था कि कई ऐसे संशोधन हैं, चाहे वो प्राप्तांक पूर्णांक के मामले हों, पहले सरकार की तरफ से राहत मिली थी तो उसी केसेस के आधार पर यहाँ पे भी आपको राहत दी जा सकती है। अब सबसे बड़ा सवाल ये देखने के लिए मिला था, फिर थर्ड काउंसलिंग में कितनी सीटें बच सकती हैं। थर्ड काउंसलिंग की सीटों की संख्या की जो जानकारी मैंने आपको पहले दी थी वो अभी भी है कि चार से पाँच हज़ार हंड्रेड परसेंट बचेंगी ही, लेकिन ऐसे में इसी के लिए अभ्यर्थियों के माध्यम से लगातार जो फैसले हैं वो देखने के लिए मिल रहे हैं। मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे अभ्यर्थियों की तरफ से जो फैसला है वो लिया जा रहा है। जब से कल शासन आदेश जारी हुआ उसके बाद से अभ्यर्थियों ने सोशल मीडिया पर जो मुहिम है वो छेड़ दी है, जो कि धरना प्रदर्शन की है, जहाँ पर अगली चयन सूची जारी करवाने के लिए मतलब कि थर्ड काउंसलिंग पर स्पष्टीकरण के बारे में जानकारी मांगी जा रही है। बहुत सारे अभ्यर्थी संशोधन के खिलाफ भी धरना प्रदर्शन करेंगे, मतलब इसी के अंदर उनकी मांगें होंगी। सोशल मीडिया पर आप सभी को चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं अभ्यर्थियों के माध्यम से। उनका कहना है कि सभी संशोधन नहीं होने चाहिए। अब ऐसे में संशोधन के साथ साथ दूसरी तरफ थर्ड काउंसलिंग सीटों को लेकर अभ्यर्थी यहाँ पर चिंतित हैं। तो ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थियों की यहाँ पे ये भी मांगे हैं, जैसा कि आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। बाईस हज़ार जोड़ने के लिए बारह तारीख से धरना प्रदर्शन जो अनवरत चलेगा, जो कि दो दिन चलने वाला है। मतलब ये है कि बारह, तेरह और चौदह ये तीन दिन काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसमें अभ्यर्थियों की तरफ से थर्ड काउंसलिंग की मांग रखी जाएगी, थर्ड काउंसलिंग की सीटों की जो मांग है वो रखी जाएगी। संशोधन के खिलाफ भी अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन देने वाले हैं। और दूसरी तरफ बहुत सारे अभ्यर्थियों की मांगें ये भी हैं कि थर्ड काउंसलिंग इस प्रकार सीटें नहीं बचती हैं, तो ऐसे में जो बाईस हज़ार सीटें बची हुई हैं जिसके बारे में पहले देखने के लिए मिला करता था, उनकी भी यहाँ पर जो मांगें वो रखी जाएगी। हालांकि मैंने कई बार आप सभी को जानकारी दी है कि बाईस हज़ार सीटों को लेकर सरकार शायद ऐसा कुछ करेगी, क्योंकि आप सभी को पता है एक बड़ा नंबर है, सरकार चाहेगी नहीं। इसको लेकर मामला सुप्रीम कोर्ट में भी गया था, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कोई फैसला नहीं हुआ था। बहुत सारे अभ्यर्थियों का कहना था कि अलग से याचिका डाली जाएगी, लेकिन अभी तक याचिका नहीं डाली गई है। तो ऐसे में अभ्यर्थी की तरफ से चौदह तारीख को धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिल रहा है सोशल मीडिया के माध्यम से, जो कि अभ्यर्थी एस सी आर टी पर जाकर तीन मांगे रखने वाले हैं। पहली थर्ड काउंसलिंग की सूची को लेकर, दूसरी मांग है यहाँ पे बाईस हज़ार सीटों के बारे में, और तीसरी मांग देखने के लिए मिली संशोधन के बारे में। जो भी जैसी भी चीज़ें होंगी आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी, क्योंकि सचिव की तरफ से यहाँ पे जो फैसले लिए जाएँ उसके बाद से अभ्यर्थी यहाँ पर संशोधन के खिलाफ भी आक्रोशित हो गए। लेकिन ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार संशोधन की मांग करते हुए धरना प्रदर्शन भी देते हुए दिखाई दे रहे थे एस सी आर टी पर। तो इसी को लेकर जो मामला है वो गर्म हो चुका है। अभ्यर्थियों के माध्यम से चीज़ें आपको देखने के लिए मिल रही हैं। बाकी जो भी होगा धरना प्रदर्शन के अंदर, चाहे वो बाईस या सीटों को लेकर हो या फिर थर्ड काउंसलिंग के बारे में, आप सभी को बता दिया जाएगा। हालांकि मैंने आपको ये कहा था कि थर्ड काउंसलिंग आपकी जनवरी के अंदर देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि आप सभी को बताया कि अभी बारह तारीख तक आप सभी की नियुक्ति जारी है सड़सठ या आठ सौ सड़सठ की। अब ऐसे में जो दूसरे अभ्यर्थियों को संशोधन का मौका मिलता है तो चार से पाँच दिन जो प्रक्रिया है वो डिले हो सकती है। तो ऐसे में थर्ड काउंसलिंग जनवरी में होगी, लेकिन ऐसे में अभ्यर्थियों के माध्यम से नई चयन सूची जारी करवाने के लिए यहाँ पर धरना प्रदर्शन आपको देखने के लिए मिलेगा चौदह तारीख को। वहीं दूसरी तरफ जैसा कि आप सभी को पता है कि छत्तीस पाँच सौ नब्बे विद्यालय आवंटन का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि अभी तक शासन की तरफ से कोई भी दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए समाचार पत्रों के माध्यम से, या फिर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आयोग के सूत्रों के माध्यम से जानकारी निकली थी कि शुक्रवार से आपके विद्यालय आवंटन हो सकते हैं, लेकिन ऐसे में अभी तक किसी प्रकार का कोई फैसला देखने के लिए नहीं मिला है। हो सकता है कि संशोधन वाले मामले के बाद ही आपको यहाँ से जो नोटिफिकेशन है वो देखने के लिए मिले, और संभावनाएं ऐसी भी है कि अब सोमवार के बाद ही आपको कुछ देखने के लिए मिल पाएगा, क्योंकि अभी तक शासन आदेश को लेकर किसी प्रकार की कोई भी जानकारी नहीं निकली है विद्यालय आवंटन को लेकर। तो छत्तीस पाँच सौ नब्बे जो अभ्यर्थी बार बार विद्यालय आवंटन को लेकर परेशान हैं, एक दो दिन आप लोग और इंतजार कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर विभाग की तरफ से जो मामला है वो पूरे तरीके से स्पष्ट करने के बाद में, क्लियर करने के बाद ही उम्मीदें ऐसी कि सबको एक साथ यहाँ पे जो विद्यालय आवंटन है वो करवाया जाएगा, ऐसा देखने के लिए मिल रहा है। इसी वजह से अभी तक विद्यालय आवंटन को लेकर नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है। तो जो भी जानकारी निकलेगी आप सभी को बता दी जाएगी। उम्मीदें ऐसी हैं कि सोमवार तक ही आपको यहाँ से कुछ देखने के लिए मिल पाएगा। वहीं दूसरी तरफ संशोधन को लेकर मैंने आप सभी को जानकारी दे ही दी है, उसी को लेकर यहाँ पे आपके सामने कुछ अभ्यर्थी सपोर्ट कर रहे हैं तो कुछ लोग विरोध कर रहे हैं। दूसरी तरफ जैसा कि आप सभी को पता है कि यूपीटीईटी के आवेदन के बाद से अभ्यर्थी ने परीक्षा दी, परीक्षा के बाद आप सभी के सामने प्रमाण पत्र का सबसे बड़ा जो इंतजार है वो देखने के लिए मिलता है। तो ऐसे में बहुत सारे अभ्यर्थी पूछा करते थे कि UPTET 2019 के प्रमाण पत्र कब से मिलने वाले हैं। ऐसे में जो जानकारी है वो निकल करके आ चुकी है, जो कि है UPTET 2019 के प्रमाण पत्र के बारे में। ऐसे में जानकारी आप सभी के सामने आ जाती है। UPTET 2019 के जो प्रमाण पत्र परिणाम घोषित होने के 10 महीने बाद जिला पर भेज दिए गए हैं। परीक्षा नियामक अधिकारी कार्यालय की ओर से 7 फरवरी को प्राथमिक व उच्च प्राथमिक स्तर की परीक्षा का जो परिणाम है वो घोषित किया गया था। नियम अनुसार जो परिणाम घोषित होने के एक महीने के अंदर प्रमाण पत्र जिलों में भेजे जाने थे, लेकिन कोरोना काल की वजह से जो मामला है वो थोड़ा सा डिले हो गया। जानकारी ये भी निकली थी पीएनपी के माध्यम से कि अभी मामला कोर्ट के अंदर लगा हुआ है, पीएनपी से जवाब मांगा गया था, इस वजह से आपके जो प्रमाण पत्र वो जारी नहीं किए जा रहे थे। तो लंबे इंतजार के बाद में आपके जो प्रमाण पत्र हैं वो जिलों के अंदर आ चुके हैं। अब ऐसे में जल्द ही आप लोगों को डाइट की तरफ से नोटिफिकेशन देखने के लिए मिल जाएंगे। वहाँ पर आप सभी की जो परीक्षा करवाई गई थी वहीं से आप सभी के सामने चीज़ें स्पष्ट हो जाएंगी कि कितने दिनों के अंदर आप सभी के सामने जो प्रमाण पत्र वितरित किए जाएंगे, क्योंकि नीचे भी जानकारी दी जा रही है। जल्द ही इन सभी का जो वितरण है वो भी यहाँ पर कर दिया जाएगा। तो जो भी अभ्यर्थी UPTET 2019 के अंदर अपीयर हुए थे वो लोग अपने प्रमाण पत्र भी ले सकते हैं आगामी समय के अंदर। ये थी दोस्तों तमाम लेटेस्ट अपडेट। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.